Spreadsheet View Advanced पर इस GeoGebra टिटोरियल में खुशाम दीद। अगर आप GeoGebra के लिए Spreadsheet का इस्तमाल पहली बार कर रहे हैं, तो Spreadsheet View Basics टिटोरियल के लिए सुपोकुन टिटोरियल वेब साइट मुलाखता करें। इस टिटोरियल में हम मंदर गजैल करेंगे Spreadsheet View का इस्तमाल, Slider का इस्तमाल करते हुए function के साथ trace होने वाले point के x और y coordinates को record करने के लिए data का इस्तमाल करते हुए number patterns यानि गिंती की साख्ट की शिनाख्ट और function graph का पता लगाने के लिए मैं Linux Operating System Ubuntu version 10.04 LTS और GeoGebra version 3.2.40 इस्तमाल कर रहा हूँ अब GeoGebra विंडो में Spreadsheet की अकासी के लिए View menu option में जाएं और Spreadsheet View option को चेक करें अब यहां x value नामी एक slider बनाएं हम minimum और maximum default values को छोड़ते हैं और increment को 1 में तबदील करते हैं x value को minimum value की तरफ मुंतकल करते हैं एक point A बनाएं point परदाया क्लिक करके और object properties मुंतकब करके point A के coordinates को x के लिए x value में और y के coordinates के लिए x value के तीन गुना में बदलें यहां हम slope रखेंगे जो इस point की तरफ से तीन तक trace होगी keyboard पर tab दबाएं साथ ही short trace को मुंतकब करें और close दबाएं Spreadsheet view मुंतकल करें ताके हम columns A और B को देख सकें अब यहां पहले टूल में तीसरे option record to spreadsheet option को मुंतकब करें Point A मुंतकब करें अगर drawing pad से यह जाहिर नहीं होता है तो इसे algebra view से मुंतकब करें और फिर x value slider को minimum से maximum में मुंतकल करें तवज्जा दें इस point A का x coordinate separate sheet के column A में trace किया है और point A के y coordinate को column B में trace किया है एक बार जब यह सबक बन जाता है आप तालबी इल्मों से पूछ सकते हैं कि separate sheet view में visual यानी बसरी trace को देख कर या data को देख कर function की patient go e करें patient go e किया गया function input bar में f of x equal to 3x के तौर पर input हो सकता है जियो जिब्रा में times के लिए हम space इस्तमाल कर सकते हैं और enter दबाएं अगर patient go e दुरुस्त है तो तमाम trace शुदा point line पर होंगे जो की input थी या function जो input था हमने एक x value slider बनाया हमने x value और 3x value coordinates के साथ एक point A बनाया हमने मुख्तलिफ x values के लिए point A के x और y coordinates को record करने के लिए record to spread sheet का इस्तमाल किया हमने number patterns का इस्तमाल करके एक input function की patient go e की अब सबक के अगले हिस्से में पहले point A से trace को हटा देते हैं अब y intercept parameter शामिल करते हैं एक और slider बनाएं और इसको B नाम दें minimum और maximum values को छोड़ कर और increment को 1 में बदलें और apply पर click करें अब हम B की value मुंतकल करेंगे move tool इस्तमाल करें और B की value को 2 में बदलें x value को minimum value की और बदलें फिर point A पर दाया क्लिक करें object properties को मुंतकल करें y coordinate को 3x value प्लस B में बदलें keyboard पर tab दबाएं show trace को चेक करें फिर spreadsheet view मुंतकल करें ताके आप column C और D देख सकें अपना cursor C1 पर रखें फिर record to spreadsheet option इस्तमाल करें पहले point A मुंतकल करें ये वो है जिसे आप trace करना चाहते हैं और फिर x value को minimum से maximum में मुंतकल करें आप देख सकते हैं कि point A का x coordinate spreadsheet के column C में और point A का y coordinate column D में trace हुआ है इस data से आप शागिर्दों को pattern समझने और function की पेशन गोई करने के लिए कह सकते हैं इस अमल को B की मुख्तलिफ values के लिए दोहराएं मुतवक्का function input bar में input हो सकता है चूंकि हमारे पास f of x पहले से ही है मैं gx equal to 3x plus b इस्तमाल करूंगा b की value यहाँ 2 है और enter दबाएं अब खुलासे के लिए हमने b नामी एक और slider बनाया point a के coordinates को x value और y coordinates के लिए 3x value प्लस b में तब्दील किया मुख्तलिफ x value और b values के लिए point a के x और y coordinates को record करने के लिए record to separate sheet option इस्तमाल करें हमने एक input function f of x equal to 3x plus b की पेशन गोई की यहाँ हमने function को सिर्फ g of x कहा है अब तफ्वीज पर चलते हैं तफ्वीज के तोर पर एक quadratic function को x value और a sliders को बनाकर trace करें x coordinate के लिए x value और y coordinate के लिए x value square coordinates के साथ एक point a बनाएं मुख्तलिफ x value और a values के लिए point a की x और y coordinates को record करने के लिए record to separate sheet option इस्तमाल करें और f of x equal to ax square की पेशन गोई और input करें तफ्वीज को जारी रखने के लिए हम एक quadratic function ax square प्लस bx प्लस 3 को trace करेंगे हम एक और slider b बनाते हैं x value, ax value square प्लस bx value प्लस 3 coordinates के साथ एक point a बनाएं मुख्तलिफ a और b values की combination यानि जोडूं के लिए point a की x और y coordinates को record करने के लिए record to separate sheet option इस्तमाल करें function f of x equal to ax square प्लस bx प्लस 3 की पेशन गोई करें और input करें मैंने ये geogibra file पहले ही बना ली है इस मिसाल मैं trace on मुंतखब करें ये पहले से ही मुंतखब है हम x value को minimum मैं बदलेंगे और record separate sheet को इस्तमाल करेंगे point a चुनेंगे और x value slider को मुंतखब करेंगे हम मुतवक का function f of x equal to 2x square plus 2x plus 3 को input कर सकते हैं जिसे हमने constant यानी मुस्तकिल value का तायून करने के लिए इस्तमाल किया है इस पारबोला के साथ इन traces पर तवज्जा दें इस website पर दस्तियाब वीडियो देखें ये सुपोकुन टिटोरियल प्रोजेक्ट का खुलासा करता है अगर आपके पास अच्छी band video नहीं है तो आप इसे डाउनलोड करके भी देख सकते हैं सुपोकुन टिटोरियल प्रोजेक्ट टीम सुपोकुन टिटोरियल का इस्तमाल करते हुए वर्क्शॉप्स भी चलाती है और ओनलाइन टेस्ट पास करने वालों को सनद भी देते हैं मजीद मालूमात के लिए इस email address पर राबदा करें सुपोकुन टिटोरियल प्रोजेक्ट टॉक्ट टाउक्ट एटीचर प्रोजेक्ट का हिस्सा है इसे भारत की हुकूमत के MHRD ICT के जरिये कौमी खौंदिगी मिशन की तरफ से हिमायत हासिल है मजीद मालूमात इस वेब साइट पर दस्तियाब है इस सिक्रिप्ट का तरजमा और सदाबंदी मैंने यानि वजाहत अहमद ने की है शामिल होने के लिए आपका शुक्रिया